नमस्से मैं हूँ सचिन गोयल और अपा सौगत करता हूँ जैपुर्दा पिंक सिडी चैनल पर दोस्तों मौसम बदलते टाइम जरा सी लापरवाई करते ही टॉंसिल की बिमारी हर किसी को अपना शिकार बना ही लेती है गले में ऐसा लगने लगता है जैसे काटे चुब रहे हूँ बहुत से लोगों को टॉंसिल के साथ साथ तेज बुखार आने लगता है टॉंसिल के करण कुछ भी खाया पिया नहीं जाता है अगर लंबे टाइम तक टॉंसिल बना रहे तो ये गले के फोडे का रूप भी ले लेता है जो बहुत खतरना कोता है और इसके लिए आपरेशन तक करवाना पड़ जाता है आईए आज इसी टॉंसिल की बिमारी के लिए एक ऐसा जबरदस घरेलों उसका देखते हैं जो इतनी तकलीफ देने वाले आपके टॉंसिल को तुरंट ठीक कर देगा इसके लिए हम गैस पर एक पैन रख लेंगे इस पैन में हम डाल लेंगे एक गलास पानी इस एक गलास पानी को हमें हलका गरमी करना है बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है यह हमारा पानी हलका गरम हो गया है तो अब हम इस पानी को एक गलास में निकाल लेंगे अब दोस्तों हमारी रसोई में रखा हुआ मीठा सोड़ा हमें काम में लेना है हम इस मीठे सोडे की एक चमच अपने इस एक गलास हलके गरम पानी में डाल लेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे बस फटा-फटा हमारा नुस्खा बनकर तयार है लेकिन आपको ये पानी पीना नहीं है बलकि आपको इस पानी को इसी तरह बना कर दिन में दो बार गरारे करने है यानि गारगल करने है इस नुस्खे को यूज करते ही टॉंसिल और गले का दर्थ एक ही दिन में पूरी तरह से ठीक हो जाता है अगर टॉंसिल बहुत ज़्यादा हैं तो इसे लगातार तीन दिन तक यूज़ करने से बहुत ज़्यादा सूजे हुए टॉंसिल भी ठीक हो जाते हैं दोस्तों टॉंसिल की बीमारी के दोरान कुछ खास सावधनियों का भी ध्यान रखें जो मैं अब बता रहा हूँ कूलर और AC की सीधी ठंडी अवा में नहीं सूएं टॉंसिल के साथ खासी भी हो तो मास्क का इस्तेमाल जरूर करें और तेल गी वाली चीजें नहीं खाएं दिन बर थोड़ा थोड़ा करके हलका गरम पानी पीते रहना चाहिए बस नुस्के के साथ साथ इन छोटी छोटी सावधनियों का ध्यान रखेंगे तो टॉंसिल तुरंत ठीक हो जाएंगे आप इसे फॉलो कीजिए और मेरे इसी तरह के बहुत आसान घरेलों उसके देखते रहने के लिए जैपुर्दा पिंक सिटी चैनल को सबस्क्राइब कीजिए